हेलो एवरीवन, आज का वीडियो है full adder using four is to one multiplexer. तो क्योंकि हमें Full Adder ड्रॉ करना है तो मैंने Full Adder की Truth Table तो पहले से ड्रॉ की हुई है। अब बात कर लेते हैं Multiplexer की। Multiplexer क्या होता है बेसिकली, Multiplexer का काम क्या है? Multiplexer के मल्टीपल इनपुट्स होते हैं, एन नंबर ऑफ इनपुट्स होते हैं इसके, और सेलेक्टेड लाइंस होती हैं कुछ यहाँ पर, और आउटपुट जो है वो इसका एक ही होता है, ठीक है, एक ही आउटपुट होता है। तो मल्टीपल लाइंस होती हैं यहाँ पे और कुछ सेलेक्टेड लाइंस होती हैं। तो अभी मुझे क्या देखना, सबसे पहले अगर मैं आउटपुट की बात करूँ तो मेरे पास दो आउटपुट चाहिए मुझे, एक सम के लिए एक कैरी के लिए। तो मुझे दो Multiplexer का यूज़ करना पड़ेगा। तो अभी फ़िलहाल के लिए हम मान लो कैरी को अगर साइड भी रखते हैं, हमें सिर्फ सम सम चाहिए, तो हमारे कितने इनपुट हैं? अगर मैं सिर्फ सम सम की बात कर रही हूँ तो मुझे एक Multiplexer चाहिए, ठीक है। तो अगर सम है तो सम को ड्रॉ करने के लिए मुझे कितने इनपुट चाहिए? एक, दो, तीन, यानी कि मुझे तीन इनपुट चाहिए, ए, बी और सी। तो ए और बी जो मुझे सेलेक्टेड लाइन से मिल जाएंगे, क्योंकि मेरी सेलेक्टेड लाइन अगर दो हुई, अगर मैं यहाँ पे एस नॉट और एस वन मान लूँ इसे, तो इसे ए बी मान लेते हैं, ठीक है। तो दो सेलेक्टेड लाइंस ही मेरी इनपुट हो गई। आपको ये पता है ना कि सेलेक्टेड लाइंस ही इनपुट होती हैं हमारी, क्योंकि सेलेक्टेड लाइंस का काम क्या है, जो भी इनपुट डेटा है यहाँ पर I naught, I one, I two, I three है, तो सेलेक्टेड लाइंस का काम क्या है कि इनमें से किसी को भी पकड़ के और बाहर आउटपुट में शो करना। इनपुट डेटा यहाँ पे चार मान लो डेटा जा रहा है चार लाइन से, तो सेलेक्टेड लाइंस क्या करेंगी, इनमें से एक टाइम पर किसी एक इनपुट को सेलेक्ट करेंगी और बाहर शो करेंगी। ये काम किसका, सेलेक्टेड लाइंस का। तो यहाँ पर इसी तरह से हम इसे इनपुट सिर्फ हमारे पास दो ही हैं, ये हमारे इनपुट हम इसे नहीं मानेंगे, ठीक है, हम इन्हें इनपुट या इसे मानेंगे। अब हमें सी भी चाहिए, तो सी निकालने के लिए मतलब ए और बी तो हमें यहाँ से मिल गया, एस नॉट और एस वन से ए बी मिल गया, पर हमें सी इन भी चाहिए। सी इन को हम I naught, I one, I two, I three के जरिए ही लेंगे। कैसे कंसिडर करेंगे वो यहाँ पे मैं अभी आपको बताऊंगी। तो पहले क्या करते हैं, हम अपने Multiplexer के लिए four is to one multiplexer है ना, तो यहाँ पे मैं अपने four is to one multiplexer के लिए Truth Table यानी ये ट्रांजिशन टेबल बोल लो, उसे रेडी कर लेती हूँ। तो मेरे दो इनपुट्स हैं ए और बी, यहाँ पे मैंने एस नॉट एस वन नहीं माना, सेलेक्टेड लाइंस को ए और बी माना है। तो ए बी अगर है तो मेरा आउटपुट पे क्या आएगा, तो अगर ज़ीरो ज़ीरो है तो मेरा आउटपुट जो है वो आई नॉट को सेलेक्ट करता है, और अगर ज़ीरो वन है तो I one को, इसी तरह वन ज़ीरो पे ये आई टू और वन वन पे I three select होता है। तो ये मेरी four is to one multiplexer की एक छोटी सी ट्रांजिशन टेबल है, और यहाँ पर मेरी, अ, Full Adder की टेबल है। तो अब मैं क्या करती हूँ, सी के लिए, मतलब मुझे सिर्फ सी चाहिए कि मुझे इस मेरा सी क्या होना चाहिए। ए और बी तो मुझे मिल गए, मैं इन्हें सेलेक्ट यहाँ पे आउटपुट में ए और बी दे दूंगी, कभी इसे ज़ीरो रखेंगे कभी इसे वन रखेंगे, तो हमें यहाँ पे ऑलरेडी आउटपुट मिल जा रही है। हमें पता है अगर मैंने ए को ज़ीरो रखा, बी को भी ज़ीरो रखा, तो आई नॉट मुझे आउटपुट में मिल जाएगा, यानी कि मेरा sum A, A zero B zero है तो सम मुझे कुछ तो मिलेगा, लेकिन मुझे सी इन भी तो चाहिए देने के लिए। सी इन को कहाँ से लेंगे, तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक और टेबल बनाना सिखाती हूँ। ये कोई के मैप या कोई Truth Table नहीं है, ये एक डिफरेंट टाइप की टेबल है। तो मैं यहाँ पे एक टेबल बना लेती हूँ जिसमें मैं यहाँ पे चार चीज़ें सेलेक्ट कर लेती हूँ, I naught, I one, I two और I three. और यहाँ पे मुझे सी चाहिए तो मैं सी इन बार रखूँगी और एक मैं सी इन रखूँगी, ठीक है। अब I naught, I one, I two, I three को अभी हम यहाँ से कंसीडर करते हैं। आई नॉट क्या है, जब मेरा ए बार और बी बार है तो मेरा आई नॉट है। I one कब है, जब मेरा ए बार और बी है तब आई नॉट, I one है मेरा। आई टू के लिए मेरा ए है और बी बार है और I three मेरा दोनों ए बी है। अब यहाँ पर मुझे नंबरिंग करनी है तो A bar B bar C bar क्या होगा, ज़ीरो होगा। A bar B bar C क्या होगा, वन होगा। A bar B C bar क्या होगा, टू होगा। इसी तरह zero one two three four five six seven, कुछ इस तरह से यहाँ पे मेरी नंबरिंग आ जाएंगी। तो मैं सम के लिए ये बना रही हूँ। सम के लिए अब मुझे यहाँ से देखना है, एक काम करती हूँ मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख देती हूँ। सम की जो मेरी आउटपुट आएगी वो क्या आएगी, किस किस के अगेंस्ट मेरा वन है, तो मेरा वन है ये, इसे अगर जीरो मान ले तो zero one two three four decimal में कन्वर्ट कर रही हूँ तो वन टू यानी कि वन और टू और ये क्या है मेरा फोर और सेवन, फोर और सेवन के अगेंस्ट मेरा सम है। और कैरी की बात करें, कैरी आउटपुट की, तो ये है three five six seven, three five six seven, ये तो ज़ीरो ही है, ठीक है। यहाँ पर ये कैरी की आउटपुट भी आ गई। तो अगर सम की बात करें तो मैं यहाँ पे सर्कल लगाऊंगी। अब वन टू फोर और सेवन पे मैंने यहाँ पे सर्कल लगा दिया जब मैं सम के लिए इक्वेशन लिख रही हूँ तो। तो क्या मुझे यहाँ पे मुझे आई नॉट जो है, मेरा आई नॉट क्या रहेगा, तो मुझे सिर्फ ये देखना है कि किसके सामने आ रहा है, सी के सामने आ रहा है यानी मेरा आई नॉट सी इन यहाँ पे रहेगा। I one क्या रहेगा, टू किसके सामने आ रहा है, सी इन बार के सामने, तो मेरा two in C in bar रहेगा। आई टू मेरा सी इन बार रहेगा और I three मेरा सी इन के सामने आ रहा है, I three सी इन के सामने आ रहा है तो सी इन रहेगा। तो अब मुझे यहाँ पे अपनी सी के लिए कुछ इक्वेशन मिली है, जैसे कि मुझे क्या करना है, अगर मैं आई नॉट और I three को सी इन रखूँगी और आई टू, I one और आई टू मेरा सी इन बार है, ये चीज़ समझ में आई। आई नॉट मेरा सी इन है, I three मेरा सी इन है और I one और आई टू मेरा सी इन बार है। इसी तरह से अब मुझे इक्वेशन लिखनी है किसके लिए, कैरी के लिए, मतलब ये मेरे सम की इक्वेशंस हैं, ये जो दो निकली है मेरे सम के लिए, अभी मैं कैरी के लिए निकालती हूँ। तो कैरी के लिए भी सेम टेबल ड्रॉ करूंगी मैं। ये यहाँ पे मेरा आई नॉट रहेगा, I one, I two, I three, C in bar C लिख लेते हैं यहाँ पे direct zero one two three four five six और सेवन। तो अब कैरी के लिए अगर मैं देखूँ तो ये क्या है, थ्री फाइव सिक्स सेवन, तो थ्री फाइव सिक्स और सेवन कुछ इसी तरह से आ रहा है। अब यहाँ पर अगर मैं सी निकालना चाहूँ आई नॉट के लिए तो आई नॉट जो है वो क्या आएगा, ना तो सी पे सर्कल है ना सी इन बार पे सर्कल है, तो इसको मैं ज़ीरो कंसीडर करूँगी क्योंकि दोनों में से किसी पे सर्कल नहीं है। अगर I one की बात करो तो ये सिंपल सी इन है, आई टू की बात करो तो ये भी सी इन है, और अगर I three में देखूँ तो मेरा सी इन और सी इन बार दोनों ही ज़ीरो, मतलब मैंने सर्कल लगा रखा है दोनों पे ही। तो क्या करेंगे, इसे वन कंसिडर करेंगे जब दोनों पे ही मेरा सर्कल है, दोनों ही सेलेक्टेड हैं तो। तो अब मैं अगर इसके लिए इक्वेशन बनाऊँ तो क्या बनेगी, आई नॉट मेरा ज़ीरो है, I one और आई टू ही मेरे सी इन है और I three मेरा वन है। तो यहाँ पर मैंने सम और कैरी की इक्वेशन लिख ली है। अब Multiplexer डिजाइन, सॉरी Multiplexer नहीं, Full Adder डिजाइन करते हैं using four is to one multiplexer. तो एक Multiplexer अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करूँ कुछ इस तरह से, ये मैंने एक Multiplexer ड्रॉ किया जिसकी हमें एक ही आउटपुट मिलेगी जिसे हम सम कंसीडर करेंगे, ठीक है। दूसरा Multiplexer मैं यहाँ पे बना देती हूँ जिसकी भी हमें एक ही आउटपुट मिलेगी जिसे हम कैरी कंसीडर करने वाले हैं, ठीक है। तो अब मैं, क्योंकि मुझे पता है सेलेक्टेड लाइंस क्या है, मैंने यहाँ पे ए और बी सेलेक्टेड लाइंस ली थी जो भी मेरे इनपुट होने वाले थे, तो मैं दोनों में इसमें मैं ऊपर कंसिडर कर लेती हूँ और दोनों को कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देती हूँ, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे ए, यहाँ पे मैंने इसे ए मान लिया और बी, नॉर्मली मेरे ये दोनों इनपुट्स हैं, दो इनपुट्स तो मेरे हो गए। अभी मुझे सी के ऊपर काम करना था, यानी सी करने थे, तो I naught, I one, I two, I two और I three मैंने यहाँ लिखा, I naught, I one, I two और I three, चार इनपुट्स इसके हैं और चार इसके मैंने इनपुट्स बना दिए। तो मेरे सम की इक्वेशन क्या थी, आई नॉट और I three सी इन है और I one और आई टू सी इन बार है। तो मैं सम के लिए अगर बनाती हूँ तो मेरा आई नॉट और I three ऐसे करके कर लेते हैं, दोनों को कंबाइन कर देते हैं, और ये क्या है, सी इन है, ठीक है, इसे नहीं लेना है, इसे कंसिडर मत करना। तो ये क्या है, सी इन है, आई नॉट और I three सी इन है। अगर सी इन बार की बात करें तो आई नॉट और आई, I one और आई टू क्या है, सी इन बार है। तो उसके लिए क्या करना है, मुझे एक NOT Gate लगाना है। NOT Gate का काम क्या होता है, आउटपुट को, जो इसकी आउटपुट है वो बार हो जाएगी, यानी कि ये क्या हो गया, सी इन बार हो गया, ठीक है। तो यानी कि मेरा सम की इक्वेशन यहाँ पे सम मेरा निकल के रेडी हो जाएगा अगर मैं ये से रेडी कर दूँ तो। और अब मुझे कैरी के लिए भी सेम चीज़ करनी है। कैरी के लिए मेरा आई नॉट क्या था, ज़ीरो था, तो सिंपल इसे ज़ीरो यहाँ पे से दे देते हैं। I three मेरा वन था तो इसे सिंपल वन दे देते हैं यहाँ पे, और I one और आई टू मेरा सी इन है, तो दोनों को मिक्स करेंगे, दोनों को कंबाइन करेंगे और यहाँ से सी इन लेकर जाके इसमें ऐड कर देंगे, चूँकि सी इन जा रहा है, ठीक है। तो ये हो गई कैरी के लिए। I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आंसर ज़रूर करूँगी। और अगर आपको पसंद आई है वीडियो तो उसे लाइक ज़रूर करना, और बाय बाय।